हलो फ्रेंड्स सुभा के टाइम अगर अगर खलका और टेस्टी नास्ता मिल जाये तो क्या बात है कि तो सभी को टेस्टी लगता इनाज हम चीडवा बनाएंगे इसमें भर्पूर आइरन होता है और शरीर में आइरन की कमी को पूरा करता है यह बहुत ही पोस्टिक होता है और खाने में मज़ेदार लगता है तो आईए इसको शुरू करते हैं सबसे पहले हम 200 ग्राम चीडवा लेंगे और उसमें हलका सा पानी का चीटा मार के उसको भीवोके रख देंगे इसमें आपने ज़्यादा पानी नहीं डालना है सिर्फ थोड़ा सा पानी डालना है ताकि वो हलका सा नम हो जाए अब कड़ाई में तेल गरम करेंगे और उसमें आठ दस करी पत्ते डालेंगे एक चम्मस सरसो दाना इनको हलका सा भूनेंगे और आठ दस मोटी मोटी कटी हुई हरी मिर्चर डाल कर थोड़ा सा इने पकाएंगे अब इसमें हम दो उगाल के काटे हुए आलू डालेंगे और इनको भी हम अच्छी तरीके से भूनेंगे एक बड़ा प्याज मोटा मोटा कटा हुआ और इसमें आदा चमच हल्दी डाल देंगे इसे भी अच्छी तरीके से मिलाएंगे अब इसमें एक कटा वा टमाटर डालेंगे और आदा चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे नमक अपने स्वाद के अनुसार से डालेंगे अब इसे थोड़ी करें चलाएंगे इसमें थोड़ी सी भूनी होई मोंपली अब जो भीगा हुए चिडवा था आप इसके अंतर मिक्स कर लेंगे और इसे बहुत अच्छी तरीके से चलाना है जो चिडवे का वाइटनेस है वो बिलकुल गायब हो जानी जाए इसको बहुत अच्छी तरीके से चलाएंगे इसको चलाने के बाद आप इसमें भूनी होई मोंपली और हरा धनिया डाल कर चलाएंगे और यह फिर तैयार हो जाएगा यह देखी कितना कलरफूल लग रहा है आयुरुवेद में भी कहा गया है कि आप जितना कलरफूल खाएंगे उतना ही आप सुस्त रहेंगे तो हेल्दी रहने के लिए लाइक करें और आपको कैसा लगा कमेंट्स करें और इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें रहे मैं ञाक साएंगे लगां यह में औरर ऋहन एक। शल्का करेंजर दंटा मीच्स करें पाएंगे लगांगे लेसी जाफूल घएक का वेट ज्रा वीज़ ऋंढ बड़ करेंगे ढ्वेफ। मैं तू सब्सक्राइब करें दो Katie